कर दो को पिट है इसमें थोड़ा सा वर्मी कमपोस्ट मिला देते हैं और इससे नर्सरी गोत अच्छी प्यार होती है इसको ऐसे बढ़ते हैं तोड़ा साथ हालके हाथ से ऐसे बढ़ने के बाद में इसको उते ही अपना तयार इसके बाद में हालके हाथ से ऐसे बढ़ दिया हो गए तयार इसके बाद में जैसे यह ट्रे बढ़ गई मेरी इसके उपर रख दिया मेरे यह सोट कट है वैसे तो ज्यादा ट्रेम लगता है पहर की बड़ूर के वार करूए भाना का कि बड़ू। पडऱ्ों में पड़ क कुर भार हो गया अब बिड़ शोड़े मेरे इसे वीजरूदे हुए थमतानी वीज प्मीज ne एक जर दूरूर दकाई हुं जेकिन इसमें ऐसा कुछ बहुत है, सारे के सारे वीज अंकुरित होते हैं, और मौसम का कुई प्रभाव नहीं पड़ता, जैसे अबर मोशम खराब होता है, तो ये ट्रेक को उठाता है और इसको अंदर रख देता है, और फिर जैसे मौसम सरी होता है, फिर बार रखतेता है, और कम बीज में सारे पौदे अच्छे तयार होते हैं, और सारे पौदे ओज युक्त होते हैं, सबस्त पौदे होते हैं, जो खेत में लगाने के बाद भी बहुत अच्छा उत्पादन देते हैं, बिमारी रोग रही तो होते हैं, बिमारी कीट रही तो पौदे तयार होते ह प्लास्टिक की प्रफियार करने नारियार होता है भर्मिकुलाइट और पर्कुलाइट रिखने मिष्ड़ होती है वोच्छ थार्ट एग घ्लिया तैयार किया आदा जे ओर साथ में टार जेड़ उसको में डिदुन के दुवारा कि ट्यार कियां ज़्मा रड़ता है जिसमें हम बरते हैं ज़सा आपनि अदे उसके बारा कि पाने बीज कर और जो इसके रखने होते हैं अदेश जे लक्प न सबसे बड़ा बैनिफिट तो यह है कि पुरीद होते हैं जब कि भार यह नर्शनी तैयार करते थे तो वहां सारे कि सारे वीजनी के अंकुरीद नहीं होते थे तो बहुत बड़ी आप एक तरह से मोडल फार्मर के रूप में इस तरह की सेवाइं आप प्रवाइड करें और जहां पहले पोद के लिए किसान को बहुत दूर बटकना पड़ता था आज वह वर्मी कंपोस्ट यूनिट लगा कर और इस तरह से ट्रे में अपने बीज को कर लिया है और यह अक्षी प्रकार से बहुत कम समय में अच्छी को तैयार कर लेता है इस तरीगे से अब इसके बाद क्या करेंगे साथ इसमें इसमें सारा बीज दूल गया इसमें अब क्या है से एक वर इसको वापस गुमादें है यानि कि नीचे तब गया इसकी खाद की से बीज इसमी rights है वह्ति एक नकी स्परे करता हूं। वैद्व सबसे बड़ी बात है कि पानी की बचतत है इसमें लगातार इनको पाने का शिकता नहीं कि हो लेकशनटनHz से वाप इसमें वह अलग लग करता हूं, अब क्या करें इसके बाद開始 हुए। इसको परसों को अब बुली तो जाएगी तीसरे तर इसको एक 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 कर देंगे और फिर यह उपर ग्रीन नेट लगो देंगे अच्छी नेट लगते ही हम डैली एक या दो टंकी स्परे करते हैं तीसरे चाले ही लिटर पानी ग्रीनेट जुब आप से जानना चाहूंगा कि सबस्ते फाल जो एगो पंडः हूरी झालेटे कि इसमें अजिए पट्रन साथा करते हैं उसकी तुल्लामें कम समय में इसमें बूत् तयार हुझत ra सब्स्या इसका फायदा एक इसमिंचीने में जुंचीने घृत हुट होते हैं कि इसमें जो पॉतस आर इने लोगन ऐसे थ एक्षे भाइदे हैं फिर मौसम जलवायों का को इस पे नहीं पड़ता है जब भी मोसम खराब होता था इसको वह अंदर रख देते हैं और जब मोसम ठीक होता है तो भाहर रख देते हैं तो किसी प्रकार का कोई इस पर रिस्क का सोधा नहीं रहता है अगर इस तरीटी से साल के रिस्क नहीं रहती है बहुत बहुत धन्नेवाद सर्ट